हलो बच्चों आई हैंग सातद के स्टोगत है तो आज के सैषिनफ हैं अब डिसकस्ट करने वाले farming आपका है आज का जो जही नीड की कलास है आपकी चालो हुई एक काफी दिन बाद चालो हुई है काफी बच्चे कहा रहे हैं कि मकंद दिन हो गया बंद हो जाएगा नहीं है इसी बात नहीं है हमारी तबियत बीच में खराबती आपको पता है और दो दिन की फिर क्या है रेस्ट ले लिए थे थोड़ा सा क्योंकि रेस्ट लेना जरूरी था देख रहे थे आवाज नहीं निकल लए थी अब आज सुरू हो गया ह बहुत अच्छे तरीके से होगा जैसे चल ला था पूरी उसी जुनुन के साथ उसी उम्मिद के साथ उसी जोस के साथ हम क्लास को रन करेंगे आगे बढ़ाएंगे और आज जो देखते हैं जे इनीट की टॉपिक में इससे सवाल कैसे आते हैं यह टॉपिक क्या है डिटर् सूत्र पता हो तो निकाल लेंगे हैं लेकिन नहीं अगर सूत्र नहीं आपको पता है तो कैसे निकालेंगे हम उसका और भार कैसे निकालेंगे उसकी बारे में चर्चा करेंगे तो सबसे पहले सब लोग को नमस्कार सबको एलो है सब लोग को डेसरा प्यार और सब लोग को देखते हैं कौन आ गए खुसियाल चवान आ गए हर स्विस करमा आ गए विकास जी आ गए बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे पुस्पार हाँ क्या है पुस्पराज भी आ गए बहुत अच्छे भाई आजाओ आजाओ जल्दी से आजाओ कोई देर मत करना क्य इतना अच्छा टॉपिक है भाया जी डिटर्मिनेशन आफ मॉलिकुलर मास् क्या है सि यानि कि हम क्या करेंगे अरभार की गड़ना करना और वार की गड़ना कैसे कैसे की जाती जारा उसके बारें करेंगे दीरे-दीरे तब कुछ होगा परेचान मत होना आज देखते हैं क्या होने माला है क्या होने वाला है चले हाँ जय हिन स tahu बिल्कुल अमित चोहांजी जय हिन जय हिन आयूस मलिक मनोश कुमार 1500 गुड मॉर निग भह permitted ऑच्छे मैं थेख चले या सब चलते हैं तो मिल काजल सेन भी आ गही है करनकुमार आ गही है बहुत अच्चे कुणूग गुपता बच्ची आ गही है अगर दिख रहा है तो comment कर देना एक बार sir, all clear, उसके बाद मैं अपने कदम को आगे बढ़ाता हूँ, अपनी कहानी को start करते हैं, और सुरू करते हैं, क्या होने माला, start कीजिए sir, सब कुछ सही है, चलिए, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, अगर clear है, तो बात करते हैं, क् लिखा हुआ है, the molecular mass of the organic compound can be determined by various methods, मतलब की कहने का, आपकी पास जो कार्वनिक योगिक हैं, उन कार्वनिक योगिकों के अडभार ज्यात करने के लिए, हम अलग अलग नेमों का उपयोग करेंगे, अलग अलग विधियों का परियोग करेंगे, क्या, अलग अलग विधियों जैसे कि आपका आएगा, विक्टर मेयर भी धी आएगा, हमान भी धिय आएगा, इस तरह से आपके पोइंट आते हैं, इससे related हम formula बनाते हैं और formula की इस साथ से हम क्या करते हैं भी या क्या calculate कर लेते हैं भाई आपका अणुभार ऐसा योगी खोका जिसका अणुसूत्र नहीं पता होगा उसी के अणुभार को करना करते हैं लेकिन अगर देखा जाए इसके तो ये दो तरह से इसके दो भी दिया है मुक्कता कितने हैं दो है एक होता है किसके लिए एक volatile के लिए एक क्या होता है calculation क्या गाल्कुलेशन अब्लाटाइल कंपाउंड लुलाटाइल और गेनिक कंपाउंड पहली बात तो किसके लिए वास्पसील और गैनिक यानि वास्पसील कार्वनी क्योगिक के लिए और दूसरी बात आती है कैलकुलेशन क्या कैलकुलेट किया जाता है भई या वही मास है ना कैलकुलेशन आफ नान वोलाटाइल क्या नान वोलाटाइल है ना और गैनिक कमपॉंड यानि की और गैनिक हमानि वास्पसिल घटक की लिए क्या होता है वास्पसिल घटक के लिए और o वारियस मेथर्ड यानि और गेनिक कमपॉंड अर्थाथ क्या है कार्बनी की योगिकों का का्वंडी की क्यों का का अगर मुझे अनुझे अड़ृवहरद निकालना है तो अड़ृवहर निकालने के लिए हम निПрी करते हैं कि हमारा वोगा और यह था कित तरह किए वासफसी क्या वोल मैंने एक होगा वासफसी एक होगा वासफसी एक और होगा बस यानिक जो हमें योगिक होंगे न वो दो परकार के होंगे क्या होगा आवासवसील और वासवसील होगा चले ठीक है आगे चलते हैं देखो ध्यान से बस इतनी बात को समझना जो आरगेनिक और निकालने की विधि आपकी अगला पॉइंट आता है यहां से फीजिकल मैथिड यानि सबसे पहला विद्फिया आता है भातिक गुर्धार क्या भातिक विधी इति किसके लिए किसके लिए वॉलाटाइल कंपाउंड यानि कि वास्वसील घटक के या वास्वसील योगिको के भौतिक विधी वास्वसील योगिकों के लिए भौतिक विधी क्या होती है आपके गढ़ना करने की ज़रा ध्यान से सुनना इस बात को समझने की कोशिस करना परेशान मत होना आपको पूरी तरह से समझने आएगा यानि क्या है पहला भहुतिक विदी है यानि क्या है physical method for volatile compounds किसके लिए वास्वसील योगिकों के लिए वास्वसील घटकों के लिए क्या भहुतिक विदी में क्या होता है जरा देखते हैं आज आज़ो देखते हैं क्या देखें विक्टर मेयर विदी सबसे पहले आगर विक् Victor Mayor क्या कहते हैं Victor Mayor एक विदी है आपके क्या अणभार ग्याद करने की है परियोक्साला विदी एक परकार से कह सकते हो इसमें लाइब डोटरी होता है आपके परक्नली स्टेंड सारी चीजें होती हैं उसमें हम किरिया कराते हैं किरिया कराने बाद हमारा योगी काता हूँ कैसे कैसे आता हो देखते हैं क्या लिखा हुआ है Molecular Mass of Volatile यानि कि Molecular Mass of Volatile Liquid and Solid can be easily determined from the application of Avogadro Hypothesis according to which 22.4 liters are 22,400 ml वो लीटर है या मिली लीटर है उसकी बात क्या हो जाएगा Of the vapor of any volatile substance at NTP बात को समझने की कोशिस करना सुनना ध्यान से ध्यान से सुनना आपको बात समझ में आईगी पूरी तरह से क्या कहा है Victor Mayor विधी में Molecular Mass of Volatile किसके आपके पास जो Volatile Liquid हो या फिर Solid हो यानि आपका वास्तसील घटा को अब वो चाहे दरो वाला हो चाहे वो थोस वाला हो उसके मास को उसके अणभार को निकालने के लिए हम क्या करते हैं बहुत आसान तरीके से Easily Determined from the application of गादरो हाइपोथेसिस According to which the mass of 22.4 लीटर इस बात को समझें ग्यारा का सिलेवस लिखा थोड़ा सा क्या लिखा आसानी से हम निकाल सकते हैं किस application से अब गादरो के नियम से अब गादरो के नियम से क्या निकाल सकते हैं उनकी हाइपोथेसिस अर्थात उनके गर्दिये मान के अधार पर हम निकालते हैं लेकिन वो किसके अनुसार निकलेगा फिर according to which of mass यानि mass जो निकाला जाएगा वो लीटर अर्थात आयतन के यानि volume के according निकलेगा 22.4 लीटर के अनुसार वो निकलेगा जो वास्टसिल घटक होगा उसके लिए या फिर बहुत सकते हो 22,400 ml में निकल सकता है और आपके कहरा of the vapor of any volatile substance at NTP मतलब कि जो आपका वाससिल घटक होगा उसके वास्व का वास्व का आयतन होगा समान ताप और दाप पर उसके हिसाब से और इनके हिसाब से हम उब सक आडबहर निकाल सकते हैं बात को सुनना कहा से बोला है जानती हो कहा से बोला मो detect कांسبना से बोल ला आपको एक तरीका मैंने बताया था मोल का संबंद्ध बताया था आतन की कैस में क्या कि किसी गैस के मॉल जो हूंगे उसका समान ताप और दाप पर कितना आयतन हो और बटे क्या कहा ना 22-24 लीटर उसी इसाफ से आपको आप ही आएगा समझ में पहले ध्यान से सुनना इतनी बाते आपको समझ में आई विक्टर मेहर विदी क्या कहता है कि आपको किसी वास्वसील ठोस या गए ठोस या द्रोव कहां अड़ुभार हम आसानी से निकाल सकते ह है अवेगादरों के नियम के अनुसार और उसका मास जो होता है उसके आयतन के संबंद में कैल्कुलेट कर सकते हैं याद आया जल्दी बताना क्या आपको समझ में आया जल्दी बताये में दो बार समझा दिया हां चलिए बहुत अच्छे 11 में ये टापिक था मनोश कुमार हां बताये क्या आपको ये समझ में आया अग्जाम में नहीं पूछेगा मुस्कान बच्ची लेकिन समझाना जरूरी है क्योंकि डारेक्ट गर मैं बता दिया फार्मुला तो दिक्कत हो जाएगी इसलिए डिफ्निसन बताना जरूरी है अब बताओ इसका हो गया अब इसका संबंध कैसे कैसे है इसका फार्मुला क्या क्या आएगा जैन से सुनना यह हो गया अब आप देखो द्या से क्या कहा मैंने इसके संबंद में निकालेंगे, तो हम नहीं जानते हैं, we know that, ध्यान से सुनना, we know that, हम जानते हैं, देखना ध्यान से, mole of the gas, mole of the gas, या फिर बोल सकते हूं, volatile compounds, ऐसे लिलो, volatile compound, volatile compound, यानि की, वास्प सील घटक के लिए, mole जो होगा, वो क्या होगा, is equal to, आपको mole concept के formula से, मैं इसका formula निकालूँगा, जरा ध्यान से सुनना, यह हो गया, volatile compound के लिए बात करते हैं, तो यहां क्या आता है, क्या आता है, volume of, क्या, volume of volatile compound at NTP, ध्यान से सुनना, volume of volatile compound at NTP, मतलब कहने का, कि वास्प सील घटक का, जो आयतन होगा, समान ताप और दाप पर, क्या, आओ, volume of volatile compound, compound at NTP, whole while, क्या हो जाएगा, whole while, by 22,400, चलो, ml में होगा ध्यान देला, इसलिए मैं इसको भी ml लिखूँगा, अगर आप इसको लीटर में रखते हो, तो इसको भी लीटर में रखना होगा, आपको, और कोई दिख्कत नहीं, है ना, चलिए, कोई बात नहीं, नीरज बाबू, आप सेसन का पहला दिन है, तो कोई बात नहीं, आप ध्यान से सुनो, पहले अभी बात तो समझ में आ जाएगी, तो ये तो हो गया, मैरा पुराना फार्मूला, ये तो है पुराना फार्मूला आपका, क्या है, ये पुराना फार्मूला है, आगे मोल जो होता है वो क्या होता है बेट बाई मालिकुलर बेट होता है ना बेट बाई मालिकुलर बेट होता है होता है ना यस सर बेट बाई मालिकुलर बेट बराबर आयतन है वो हाँ सर आयतन है वी अपान ये क्या है बाईस अजार चार सो ml में होगा at ntp इसको लिख दो नहीं तो पता चले कि गड़बड हो जाएगा at ntp पर इसको हम क्या संकेत देख सकते हैं small w और इसको लिख सकते हैं क्या capital M लिख सकते हैं जी sir is equal to क्या हो जाएगा आपका capital V upon 22,400 यह हो जाएगा आप जरा एक मिनीट के लिए धयान से देखना इसको निकालना है इसको अकेले बचाना है इस नंबर को इदह लाओ इस नंबर को इदह ले जाओ और 22,400 इदर क्या होगा गुड़ा हो जाएगा यानि यह नंबर आएगा ऊपर यह नंबर आएगा नीचे और ये नंबर आएगा इसके साथ यानि डारेक्ट अगर लिखेंगे हम तो यम बरावर क्या आजाएगा आपका क्या आजाएगा वहिया small w upon b गुड़े 22,400 ध्यान से सुनना दिखा यानि ये फार्मूला निकल के आता है इस संबंद में विक्टर मेयर विदी में आता है आपका यम बरावर डवलू बाई वी इंटू बाई 24,400 अच्छा इसको और कुछ कर सकते हो देख लेना ध्यान से कर सकते हैं सर बिल्कुल कर सकते हैं ये क्या लिखा है भार बटे आयतन धरबमान बटे आयतन भार अलगा नछ स्रिदिटी लिखा है क्या लिखा सप्टे लिखा है तो लिखेंगे क्या डेनसीटी के इंटू वाई का एंटू वाई 24,400 बस ये भीतो फार्मूला बन गया सर अगर मुझे देनसीटी पटा तो मैं ये भी कर सकता हूँ क्या density अगर पता है तो ये भी कर सकते है ये फार्मुला बन के आता है विट्टर मेर भी दी में और कुछ नहीं करना है बस यही है अब आगे बताओ क्या होगा जल्ली बताओ क्या आपको ये समझ में आ गया एक बार फटाक से कमेंट कर दो ताकि मैं आगे बढ़ूँ जल्दी से काजल से नियस सर कुमार सोनू हाई हाँ चेप्टर चेप्टर आपको तो जो चल ला है भाई ए ना प्यूरिफिकेशन चल ला है विसले सर सर बी बरावर भी निकाल सकते हैं बिलकुल बी बरावर भी निकाल सकते हैं भाई आयतन निकाल सकते हैं लेकिन कुईस्टन में आपको आयतन दिया रहेगा एंटी पी पर समान ताप और दाप पर आयतन दिया रहेगा बात समझ में आई, आ गई बातें, जी सर आ गया, अगर आपको आ गया तो मैं आप आगे चलता हूँ, जी सर, चांदर सेखर गुपता, जिंदा बात करने बिहार, चलें आगे, ये फार्मूला होता है इस संबंद के, विक्टर मेयर विदी में डारेक्ट अगर फार्मूला ल बॉलटाइल कंपॉंट का मालिकुलर बेट, इसकल डू क्या हो जाएगा, बॉलटाइल कंपॉंट का क्या होगा, एटामिक बेट आपको चुद दिया रहेगा, बेट दिया रहेगा बहर, और बटे, NTP पर उसका आयतन होगा, ML में, और क्या होगा, गुडे 22,400 आएगा, ब स्कान छलो मैं आगे चलता हूं आगे चलता हो अगला जो टापिक आपका है ऑला आपका क्या यह फिजिकल नान ऑला अला कॉंपउ dudes के लिए था वम अगली सिल घटक के लिowser अगली बार क्या आएगा अब की बार आगया क्या आवास्ट सिल घटक के लिए बहुतिक विदी जो होगी वह आवास्ट सिल घटक के लिए होगी तो इसने क्या लिखा हुआ the molecular mass of a non-volatile organic compound यानि कि कार्वनिक योगीक का कार्वनिक योगीक के आवास्पसील घटक के यानि आवास्पसील कार्वनिक योगीक का अड़ुभार निकालने के रिए क्या करते थे can be determined by noting either the क्या है elevation in boiling point of the solvent यानि क्या इसको बोलते हैं evaloscopy evaloscopy बोलते हैं इसका दूसरा नाम है ये एक परकार से कह सकते हो कि जैसे इंगलिस में centonins centonins होता है ना वो ऐसे है प्रियावाच चीएगे किसका किसका है elevation का elevation का क्या ये है ये क्या कह रहा है कि हम इसके mass को determine कर सकते हैं इसके आभवार को ग्याद कर सकते है किस बिदी से elevation of boiling point यानि elevation of boiling point का मतलब होता है कौथनांक का उन्नैन है ना कौथनांक का उन्नैन बिदी से कर सकते है ये कच्छा 12 का है और 12 का ये topic टॉपिक कहा है विलेयन का है विलेयन का कहा है और उसलंक गुर्धर्म का यह टॉपिक घुज गया क्या इलिवेशन आप बॉइलिंग पॉइंट या फिर दूसरे मैठेड का नोगा डिप्रेशन आप रिजिंग पॉइंट यानि कि हिमांक का आउनमन या हिमांक में आउनमन के हिसाब से हम क्या कर सकते हैं इसके गड़ना कर सकते हैं यह भी आपका कच्छा बारा का ही टापिक है और संक गुर्धर्म का विलेयन चेप्टर से आगे आते हैं आफ दा सॉल्वेंट यानि बिलायक का क्या हिमांक का आउनमन यानि को यह प्रोड्यूस वैइंडिजॉल्विंग क्या अच्छा इसको क्या बोलते है क्रायोस्कोपिक बोलते हैं इसको किस मैठेङकों डिप्रेशन और अपुक्राइज्छें पॉिंट को पॉलते हैं और फिर कहरा अपनीना संट्सेंस in a known mass of the, ये क्या वाई, अधा लिगे और गेनिक कंपाउंड आगे क्या होगा इसके आगे तो computer मोद लिखे ही नहीं दा non volatile और गेनिक कंपाउंड बस ये होगा ध्यान से सुनना मैं हिंदी बता रहा हूं इसकी परिसान मत हो ना दोनों बताएंगे ये दोनों जो बारा में हैं बच्चे पढ़े हैं वो तो याद होगा जो नहीं पढ़े उनको फिर याद आ जाएगा इसलिए मैं कहता हूं बारा का पढ़ो देखो कहा से कहा गुज गया फिजिकल मैं दिया है नान बोला टाइल में नान बोला टाइल योगीकों का अगर मुझे अनुभार निकालना है तो उसमें हम दो बिधी का इस्तेमाल करनें फिर किसके किसके मैं इसलिए निकाल सकते हैं यानि विलायक के क्या कृतनांग में उन्यन से और विलायक के हिमांग में ओनमन से ये क्या है दो हमारे ऐसे गुरधर में जो अनुसंग गुरधर में जो कॉलिगेटी प्रापर्टी है कच्छवारा में आप विलेन चेप्टर में यानि सोलुसन चेप्टर में आपने पढ़ा होगा इसको है ना तो इसके बारें चर्चा करते हैं देखते हैं यानि की भौतिक गुर्ध है मैं नान बोला टाइल के लिए अगर अड़भार निकालना है तो मैं किसका उप्योग करूंगा Elevation of boiling point और depression of freezing point दो क्या करूंगा अब दोनों को करके देख लेते हैं आओ दोनों को करके देखते हैं उसके बाद आगे बढ़ाएंगे बाद को चलो Elevation of boiling point और depression of freezing point ध्यान से सुनना क्या सबसे पहले देख लेना बाई Elevation of boiling point आजो ध्यान से सुनना इसकी चर्चा करते हैं Elevation of boiling point of the solvent Solvent यानि कि क्या है विलायक के कौथनांग का उन्यन विलायक के कौथनांग का उन्यन हाँ कौथनांग का उन्यन है यह इसमें क्या होता है विलायक का कौथनांग का उन्यन क्या कहता है क्या कहता है दीरे दीरे सुनों ध्यान से जब किसी विलायक में यानि सुद्ध घटक में, कुछी आवासितील घटक को मिला दिया जाता है, तो उसका जो कौथनांक होता है बढ़़ जाता है, क्या बढ़़ जाता है, वो कुछ समय के बाद गया हो वबलना शुरू होता है, यानि तापमान और ज़्यादा देना पड़ता है, वो qothonag बढ़ जाता है अर्फाट जो qothonag बढ़ता है तो इस different को ताप आंतर को यानि उस ताप के आंतर को क्या बोलते हैं क्मान नेन बोलते हैं और वो qothonag का उनेन क्या होता है आपका उस bil円 की मुल अलता के समानुपाति होता है जाने क्या है reversible proportion to molality of the solution यानि कि जो आपका elevation आप boiling point होगा वह हमारा क्या होता है विलेन के मुललता के समानुपाती होता है तो formula क्या आता है इसका जड़ा ध्यां से देखना ध्यां से देखना जो आपका elevation आप boiling point आता है इसका संकेत होता है अगर डेल्टा टी इस इज रिपर्जेंटेड वाई वाई लिखलो अगर आपको थोड़े सा इंगलिस लिखना है तो लिखलो नहीं तो होगे सर्जी लिखे नहीं है ना इस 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 दा रिपर्जेंटेड रिपर्जेंटेड वाई डेल्टा टी वी है न यह क्या है इलिवेशन आफ बॉयलिंग पॉयंट यह है आपका और यह हमारा क्या होता है हम जानते हैं डारिट लिखो क्योंकि बारा में आप लोग पढ़ चुके हैं we know that नहीं पढ़ें फिर भी समझ में आएगा क्या है इलिवेशन आफ बॉयलिंग पॉयंट जो हमारा होता है वो रिवर्सबल प्रपोर्शनल क्या होता है क्या है मुलालिटी आफ दा सोलूसन यानि की विलेयन के मोललता के समानुपाती होता है क्या विलेयन की मोललता के समानुपाती होता है ड्यात से सुना यादा रहा खी नहीं यादा रहा कच्छा नहीं पढ़ली में यहाद आ रहा है और आ एक्जामबल इक्जामबल बदा देंगे बच्छे परेसाल मुद् 흥 जान्बल के लिए जाता है मोलल उन्नेन इस्थिरान और मोललता को क्या लिखते हैं इस्माल यम लिख दो रिपरजेंटेट यही तो होता है मोललता का अब मोललता का फर्मुला का लिखना है तो आपको फर्मुला भी लिख दो क्यों हमें क्या निकालना है और भार निकालना है तो और भार पर ल इन केजी अब यहां से लिखेंगे यहां से नमबर आफ मोल्स आफ तोलूट अपान क्या मोलों की संख्या अपान क्या हो जाएगा है ना बेट आफ तोलूट इन केजी अगर केजी को ना किया जाए तो क्या होगा भई यह एक हजार से क्या करो इसमें क्या करोगे सर इधर गुड़ा कर देंगे सर इधर इधर हो जाएगा खतम बात सर इसी में एक हजार से गुड़ा कर देंगे तो ब्यात खतम हो जाएगी अब बात आती है कि इसको क्या करेंगे नमबर आप मोल्स को क्या लिखेंगे, बेट भाई मालिकुलर बेट, लिखेंगे न, हाँ सर लिखेंगे, मैं पूरा फार्मूला लिखना हूँ, ज़र ध्यान से सुनना, बेट भाई मालिकुलर बेट, यानि कि इसको लिखेंगे मोल्स को, मोल्स बराबर, क्या होगा, बेट by molecular bit यह होगा यह होगा ना small w capitalium लिख देना चलो लिख दो क्या हो जाएगा delta tb is equal to हो जाएगा sir क्या हो जाएगा kb into small w upon capitalium upon और यह क्या होगा capital w माल लो इसको क्या माल लो को capital w capital w माल लो यह kg में है किसमे है kg में इसको नीचे कर सकते हो हाँ sir कर सकते हैं delta tb is equal to क्या हो जाएगा kb into small w upon क्या हो जाएगा capital m into capital w यह किसमें kg में हो गया जी sir हो गया हमें capital m का मान निकालना इसको जरा इधर कर लो इसको इधर कर दो भाई बाकी इनको इधर कर दो तो क्या हो जाएगा आपका capital m is equal to kb into small w upon delta tb और into capital w और kg में यह बन गया आपका क्या क्या बन गया ओ सर यह तो फार्मूला बन गया है यह तो सर फार्मूला बन गया है यह बाई तुम बढ़ हो पाहें यह बढ़ गया है यह नया फार्मूला बन गया सर क्या बन गया यह मराबर kb into w यानि small w upon delta tb into capital w kg में है ना गुड बार्निंग प्रियंका बच्ची अभी भी आयो लग रहा है देख लो पहले यह फार्मूला आपका कच्छा बारा का ही है और यही फार्मूला आपका डारेक्टिक स्लेवस में लिखा हुआ है किसके अंतरगत physical method non-molatile के लिए compound के लिए क्या लिखा है जब molecular भार निकालना molecular क्या है बेट निकालना रहता है और भार निकालना होता है तब तो यहां से यह फार्मूला बनता है किसके लिए elevation of boiling point से बनता है यानि कि विलाया क्या कोतना का उन्यन के लिए हाँ एक हजार से क्या होगा भाया जब आप उसे गराम में करोगे तो कर देना और जब आपके सवाल में एक गराम में दिया रहेगा इसको किलो गराम बनाऊगे तो एक हजार से भाग दे देना ऊपर चला इसलिए कहीं कहीं जानते हो यह लिखा रहता है मैं दिखाता हूँ इसलिए आपके कहीं कहीं लिखा होगा ऐसे करके क्या भाया एक हजार लिखा रहता है गुड़े क्या लिखा रहता है के बी इंटू इसमाल डबलू लिखा रहता है अपॉन डेंटा टी भी लिखा रहता ह in to capital W लिखा रहता दो गिलोगराम बन जाता है अगर मैं फार्मूले में directTod किलो ग्राम लिखाओं तो कोई दिक्कत नहीं आपका सवाल जैसा आगा उस हिसाफ से काम करना अगर विलायक का भार ग्राम में लिया है तो तो उसे kilogram बनाने लिए 1000 से भाग देना इसी में वो फर्मुला तुनंद बन जाएगा है ना और अगर kilogram में दिया है तो कहीं नहीं भाग देना है इसलिए standard formula यह आपका है इस हिसाफ से काम करना अगर आप कहा है अगर आप इस से रटते हो इसको तो गढ़बढ हो जाएगा क्य जल्दी बताईए, क्या इतनी बातें आपको समझ में आ गई, जल्दी से जल्दी से कमेंट कर दो मेरे भाई, आ गया सर, के बी डबलू एक हजार बटे इतना इन ग्राम, हाँ, जब उसको ग्राम में करोगे तो वो उपर चला जाएगा, लेकिन अभी नहीं करना है, आप इस कुमार चावरा, सयाजी, सही करो, यहाँ क्या लिखा है, दिश इस दा रिपरसположन्टेड वाई डेल्टा टीवी, मतलब किसको रिपरस buena कर रहा है, इनको रिपरस रिपरसब्ल टू मोलिलिटी अव-द आव्डसू-वद्यू-ड्यू-व्यू-पॉर्ड यानि क्या है, क्या कोथनांक में अंतर है सीधा सीधा आगे पिर क्या लिखा है बीनोदाइट हम जानते हैं डेल्टा टीवी रिपर्स क्या है रिवर्सबूल टू मॉलिलिटी आव दा स्वालूसन यानि की विलेयन के मॉललता के समानुपाती होता है आपका कोथनांका उन्ने हो गया फिर आगे लिखा हुआ है डेल्टा टीवी इसका टू इसका संकेत दे दिया जब परपोसल लटा तो एक कॉंस्टेंट अगया के वी विलेयन की संक्या यानि कि नमबरा मौ सरीट अपन चलिक लिखी आगे जores आ पीछे जैसे और नीचे जैसे सब कुछ वैसे लिख दिया येस्वलेंट का जो आडुभार होगा बिलायक का जो भार होगा उसको मैंने capital W से लिख दिया kg में अब ये तो बटे में था नीचे आ गया इस तरह से दिखा हमें आडुभार निकालना यह वाला इसलिए मैं इसको इधर कर दिया और इसको यहां कर दिया बस और कुछ नहीं किया जैसे जो यहां था वैसे कव ऐसे पड़राएगा इसको मैं इधर किया और इसको यहां कर दिया है ना चले आप देखते हैं क्या है यह बराबर क्या दिखा kb into w upon delta tb into w capital w kg में अगर आपको पूरी तरह से थेयोरी इसकी लिखनी है इसका जो आपके IIT में नीट में लिखा रहता है क्या लिखा रहता है molecular weight of the non-volatile organic compounds ऐसे लिखा होगा क्या molecular weight of the non-volatile organic compound is equal to क्या है क्या है molar elevation of constant into weight of non-volatile organic compound upon elevation of boiling point into weight of solvent in kg यह लिखा रहता है संकेत जिसका उसी का नाम लिखा रहता है बस इतने रहा है इसी में बच्चे confused हो जाते हैं Hindi में क्या बोलेंगे इसको कि भैया आवास्सिल कार्वनिक योगिकों के लिए जो अर्भार है वो बराबर होता है कि इसके बिलेन के कोथनान के, उन्यन के इस्थिनान के बराइन गुड़े आर्वास्ill घटक के बहार के, अपन क्या है कोथनान का उन्नेंज जो होगा गुड़े बिलाये के भार के गुड़न फल की अनुपात के बराबर आता है बस अब पताईए क्या आपको इतनी बाते समझ में आ गए चले खुसी गुपता समझ में आ गए सर इवार बेस्ट खुस रहिए भाईया अनाम का करेंबहें आ गया ओर सबको समझ में आ गया तो मैं आगे भरता हूं यह इंड़ियों ताकि आपको समझने आजा है और इसको और भी बेतर समझना है तो आप 12 में जा करके lecture को देख सकते हैं पीछे 12 की class में है ना हाँ हाँ के भी constant है के भी क्या constant है मोलल उने निस्तिरांग का है चलो आजाओ ए अगला अगला क्या होगा दूसरा वाला दूसरा क्या है क्या भी या depression of raising point raising point of the solvent यह भाईया हिमांग में आउनमन है ना विलायक के हिमांग में आउनमन यह भी आपका क्या है क्वालिगेटी प्रापर्टी है कच्छाबारा में आपने billion chapter में पढ़ा होगा हो गया इसमें क्या होता है इसका representation कैसे होता है इस इस यह दिस इस इस एक रिपर्जेंट वाई इसे परजेंटर वाई देल्टा टी आफ फ्रीजिंप पॉंट ए रहा हिमांग Δ Z T F, यह क्या है आपका? Diepreson of freezing point freezing point यह होगे आपका आगे फिर क्या होगा आगे फिर लिखेंगे वही बात V no dait हम जानते है की वही बात है जोटी बात नहीं पुरामी बात हम जानते हैं कि जो freezing point हमारा होता है वो समानुपाती होता है किसके क्या होता भाई भाई morality of the solution morality of the solution क्या होगा morality of the solution यानि यह हम जानते हैं कच्छा बारा में हम पढ़ चुके हैं अब इसके आगी जो फर्मूला आएगा वो भी तुबारा का होगा क्या होगा सर जब भी परपोसनल हटेगा तो क्या आयता है constant आता है जैसे महां के भी आया तो महां क्या है क्या है क्या है यह हिमान का ओनमन इस्तिरांग का है into है ना into मोललता का इस मॉलियम हो गया डेल्टा tf is equal to क्या लिखेंगे kf into इसको क्या लिखेंगे number of moles by bait of solvent विलायक का भार in kg में क्या भी है kg में अब आपको यह भी पता है कि डेल्टा tf वराबर क्या हो जाएगा सर डारेक्ट मैं लिख देता हूँ सर वही बात यह तो आएगा ना यह तो वही पुरानी चीज है सर क्या है bait by molecular weight इसको लिखो small w और molecular weight को capital w और weight को यानि कि अड़ुभार को इसके भार को विलायक के भार को capital w लिख दो kg में यह हुआ वही बात पुरानी बात इसको इधर कर दो क्या सर small w बराबर small capitalium बराबर होगा यार capitalium इधर करो यह इधर आगा यानि ऊपर क्या है kf capital w और यहां लिख देना kg में ओगया अ बताओ बताओ आपको समझ में आया कि नहीं आया यह फार्मूला आपका निकल के आया किसके लिए इमांक में आउनमन में क्या फार्मूला निकल के आ गया जल्दी बताओ क्या आपको इतनी बाते समझ में आ गई जल्दी बताओ यह फटाक से पड़ा फट बतांगे न मेरा भाई आपका यह भी इस टेंडर फार्मूला उसी तरह से आणभान निकालने की विधी है कि जल्दी बताओ यह क्या आपको आ गया समझ में मुसियाल चोहान जी आपको फोन डिस्चार्ज है विने कुमार पटेल जी क्या दिक्कत अभी अभी आयों क्या लग रहा है ठिक कोई बात नहीं क्लियर है आकास मौरिया जी करें सर क्लियर हो गया आगे बताईए आगे कि सब लोगों को क्लियर है या नहीं है जल्दी बताओ मैं आगे बढ़ूं यह भाई कमेंट कर दो ना यार हो गया सर यस सर अज़ा कुछ कुछ आ गया समझ में सर अनामिका को आ गया है मनोज कुमार चौहरसिया को आ गया है हाँ कि अरे तो स्माल डपलो मनोज कुमार चौहरसिया इस्माल डभलो यह सिर् nenhuma जो आपका है नमब्रामोस यह सिर्फ डवलो नहीं है small wie capitalium है small wie capitalium है अगर अगर, अगर मैं आzh bog अगर मैं इसको ऐसे लिएता तो अगले इस्टम में नीचे करता की नहीं करता करता ना अगर इसको बटो बटो भार बटो भाद तो इसको नीचे करता ना हां सर करते तो मैं डारेक्ट नीचे कर दिया हूँ यार बस यतनी बात है मनोश कुमार जवरसिया जी इतनी बात समझ में या सर आ गया सर समझ में ठीक है यह हुआ यह हुआ यह हुआ फर्मुला बन गया आपका यह क्या बना यह आपका बारा का टॉपिक है अगर जिन बच्चों को थोड़ा सा दिक्कत भी होगा ना वो जाकर कि आप पीछे देख सकते हैं पूरी तरह से हम जानते हैं कि दिक्कत तो नहीं हुआ होगा क्योंकि आसान सब्दों में सिर्फ इतना कहा भाई कि जो आपका होता है रिपर्जेंटेज को इस तरह से प्रदसित गया जाता है इसकी थेओरी अगर चाहिए आपको तो बारा में मिल जाएगी है ना क्योंकि जेई और नीट की क्लास पेपर में आपको थेओरी नहीं पू इसका मान निकालना है इसका इसको मैं इधर कर लूँगा इसको इधर कर लूँगा इसको इधर कर लूँगा बस कनी जगा बाद लेंगे और कुछ निकाल कर लेए किवल जगा बदलेगे तो हमने क्या क्या यहन को इद्धर करDja कि ए मगत अच्छे मनोज गुमार जी क्लियर हो गया सर किलियर सत्यागुत्ता जी सर बहुत अच्छे है आओ थोड़ा सा अपने कदमों को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं क्या होने वाला है इसके साथ आगे आगे क्या है ये दो हो गए चलो इतनी बाते हैं अगर समझ में आगी तो भहुतिक गुर्धर्म अर्थात भहुतिक बिदी जो था आपका वो खतम हो गया अब आपका सुरू होता है क्या हाँ now clear क्या है chemical methods यानि रासायनिक गुर्धर्म अर्थात रासायनिक बिदी में क्या होगा रासायनिक बिदी में हम क्या करते हैं रजत शाल्ट होता है, रजठ लमढ विधी से कंगते हैं, सबसे पहली विधी आती है, रजठ लमढ विधी, जिसे कहा जाता है क्या? Silver Salt Method क्या कहा जाता है Silver Salt Method जहां से सुना Chemical Method में आपका पहला Method आता है Silver Salt Method हिंदी में कहा जाता है रजत लमड विधी क्या करते हैं जानते हैं इसमें इसमें आपका एक Silver का लमड होगा कुछ Silver के लमड से कुछ Silver विस्थापित होगा कुछ सिल्वर आउसे बच जाएगा इसी के रेसियों से अर्थाति इसका रेसियों कैसे निकलेगा वो मैं आपको एक हिंट देता हूं आपने पढ़ाओगा रासायनिक बलगत्की में पढ़े हो तहां पढ़े हो इसी में पढ़ाया हूं आपको क्या है उसमा गत्की में मैं पढ़ाया हूं उसमा गत्की में थर्मोडाइनमिक में हमने पढ़ाया था सेकंड लाव थर्मोडाइनमिक कि याद आया है सेकंड लाप थर्मुडाएं उस हिसाब से क्या पताया था कि जो आपके इलेक्टोड पर निच्छेपीत पधार्थ होते हैं यह आप उसको अगर ना जाने तो आप यहां पढ़े होंगे बैदुत रसायनी स्रेडी माले में क्या है क्या पढ़े होंगे शेपीत पदार्थ की मात्रा होती है उनके तुल्यां की भारों के क्या अनुपात के बराबर होता है यही कहा था ना वहां भी यही लिखाता सिल्वर पर अर्था सिल्वर का भार और क्या है कापर का भार उधर लिखाता सिल्वर का तुल्यां की भार और कापर का तुल्यां कि बाद लेकिन यहां ॥ोड़ा सा अलग बोलेंगे रहे गां तरीका वह रहेंगा बोलेका थोड़ा सालग होगा फार्मुला भी वही आएगा लिखने का तरीका भी थोड़ा-सा अलग होगा आगर आप पीछे पड़े हैं तो आपको समझ में आएगा देखिए यहां मैं based on the fact that silver salt of an organic acid on heating gives residue of metallic silver मतलब कह रहा है कि इस विदी में हम क्या करते हैं क्या करते हैं silver salt को मतलब silver lemon को organic compound के organic acid यानि कि क्या carbonique अलमें मिला करके उसे गर्म करते हैं वह क्या होता है ड्यशेडियू अर्फ़ा टूट जाता है कि सिलवर धात भी में क्या होता। है ना हाँ वो सिलवर धात में टूट जाता है ध्यान से सुनना जब उसको हम गरम करते हैं इस silver के लवन को organic compound के साथ organic acid के साथ क्या करते हैं जब हम गरम करते हैं तो वो silver धात में तूट जाता है तूटता है तो क्या होगा जड़ा देखना ध्यांसे नीचे क्या लिखा है क्या है molecular mass of the acid molecular mass of the acid equivalent mass of the acid and vaticity जानतों यह क्या लिखा हुआ है तुल्यांगी भार का formula आपको फिर बढ़ाया गया था अच्छा बारा में ही क्या कहा गया था तुल्यांगी भार बराबर होता है और भार बटे सहीं जगता कहा था ना साथ कट में लेकिन सहीं जगता की जगा पर क्या आया था कि यदि तुल्यांग की भार होगा हमारा किसका अमलका अब बात आती है सर यह थोड़ा सा नहीं हमको समझ में आ रहा है सर आप जो बाहरा में बताए तो वो बता दीजिए हिंदी में बता देते हैं आराम से तुल्यांग की भार अगर मैं इसे रोकूं तो इसका गुड़ा होगा इधर की नहीं होगा होगा ना याने कि अघल वर मार इसका इधर आएगा यानि कि तुल्यांग की भार और गुड़े सही जगता आएगा कि नहीं आएगा आएगा ना यही तो लिखा है यहाँ भी यही तो लिखा है यहाँ भाई यही तो लिखा है और भार बराबर तुल्यांग की भार गुड़े सही जगता यह भी लिखा है यहाँ है ना यही ब्रच्छ में आया इसे भी पढ़े हैं सर आप से ही बिल्कुल आप बता दिया मनुश्कुमार जी के ने कहा सर आप नहीं पढ़ाया यह टोलत में क्योंकि 12 का चीज है इसलिए मैं बार बार 12 में बच्चों को कहता रहता हो कि ध्यान पूर्वक पड़ो ये चीज आपकी बहुत बेसिक है सब इंटर से ही उठाये जाते हैं आपके कमपेटिशन में सवाद बस लिखने का तरीका और थ्योरी जो होती है थोड़ा सांघीलिस हो जाता है थोड़ा साल हो जाता है सारा का सारा चांसेप्ट ट्र ult a कि आता है वे इस तरीका एक ही होता है इससर चलो बहुत अच्छे काल बच्ची करी आजसर आ तो इसको मैं क्या लेकूँगा याने कि अमलником लेका ये क्या लीखा है हिंदी में अमलेका और भार यह हिंदी में क्या लिखा है चलर लिख देता हो अमलेका और भार है Amalekowski अबद Éन क्या है क्या Amalekat तुल्यांगे के बार गुड़े अमले की छारियता क्या अमले की छारियता अमले की छारियता अगर इस टापिक को समझना है छारियता को तो आप जाकर के 12 की वीडियो फिर से देख लेना कौन से चेप्टर का बिद्दुतरासायनिक वाले में यानि बैदुत रसायन में इलेक्ट्रो केमिस्टी में आप देख लेना जा करके वहां आपको फिर यह चीज मिलेगा चलिए बहुत अच्छे मुकेस क्या है मुस्कान जी कह रहे हैं सर याद है वासकर जी यस सर याद है चलिए अनाम क्या बच्ची जी सर आगे हाँ नीरज जी आप 11 के हो तो कोई दिक्ट नहीं आप देख लो एक बार आप जब बारा में जाओगे तो आपको ऐसा लगे गारे यार यह तो मैंने देखा था हो वहां देखा था यह तो देखा सुना लग रहा है सर यह याद है मुझे है ना याद है ठीक हाँ एक्वेलेंट मास्स यानि के तुल्यां रूंग कि भाँ एकुवेलेंट मास्नों की पहला होता यह लाग वैसे केमी के मैठेट में और रजयत PhD में या अम्ली के लिए हम यह फार्मूला लिक्खेंगे इसलष म्यां आ अ कि आई बहर समय में चलो आगे चलते हैं द достаточно सुनना, ध्यास सुनना मेरे भाई, चले आगे, चले, अच्छा सरी एसीड के लोगा सर बेस के लिए बता दीजिए एक बर, चलो बेस के लिए मैं यही बता देता हूँ, क्या, क्या, सिल्वर, सिल्वर साल्ट मेथड, अगला, सिल्वर, पार, बेस, सिल्वर साल्ट मेथड फार बेस, आओ, ए भाई, क्या करना है, इसमें भी क्या करना है, क्या करना हमें, बेस इसे क्या करना हीट कराना है, अर्था आपका जो सिल्वर साल्ट होगा, और सी डवालो, एजी जो होगा, वो किसके साथ मिला करके, क्या भाईया, और गैनिक बेस होगा, और गैनिक, और गैनिक बेस में, उसको क्या करेंगे, हम हीट करेंगे, और हीट क करने को बाद हमारे पास क्या निकलता है, silver, metal निकलता है, यह ना, metal निकल गया, अब इसका जो फार्मुला वही होगा, पुराना फार्मुला, यानि की molecular weight, molecular weight, molecular weight of, क्या, base, यह ना, is equal to, क्या हो जागा, is equal to, equivalent weight, equivalent weight, equivalent, equivalent mass, mass of, base, into, क्या, acidity, acidity, मतलब चारियता, यह होगा, इसकी हिंदी क्या हो जाएगी, आपकी, चार का अणभार, बराबर, चार का तुल्यांग की भार, चार का तुल्यांग की भार, बुले, चार की अमलियता, चार की अमलियता, बस, यही इतनी बात है, और कुछ नहीं बात है, बताओ, आप अब निकाल सकते हो, अड़भार, हाँ, कापर से किरिया से बताईए, अच्छा, सल्फिरी काम लेकर की किरिया से नहीं बताना, हमें सिर्फ और सिर्फ इतना बता देना है आपको, आपको दिमाग में यह बात नहीं समझ में आ रही है, सहना चारियता वाला, देखो, अगर माल लेते हैं मेरे पास, सुनो ध्य के साथ क्या करना हैं की ए अर्थात गरम कर दिये जब तो ना अलाग हो गया यह हुआ अब इसकी जो अमलियता होगी इसकी जो छारियता होगी ध्यान से सुना परिसान मतुना लास्ट टॉपिक चला था लाइड महाराज धोका दे दिये अभी आ जाएगा थोड़ी देर के लिए और वैसे भी आप निकाल सकते हो ध्यान से सुना मेरी बात हाँ उसामल को न्यूट्रल करने के लिए कितनाहुज लगेगा तट नि ब् depths लगेगा और पुम्हें लगेगा तो इसकी चाहरे घाम करें अब छेख पलस का इसलिए उस चाहर के अमलियता बोलें इसे अच्छा बारा में जा कर 서 सेशन को देख लेना आई होप आप लोगों को समझ में आ गया बंद करते हैं यार वहीं तक था लास्ट टापिक अगले दिर हम डिसकस करने वाले हैं क्या कारवनिक योगिकों का वर्गी करड उसकी बात हम देखेंगे आई-पीए-सी नावन के लेचर कुछ आपके कंपिटिशन में आने वाले साइक्लिक रिंक वहीं बड़े बड़े लेएक्जाम्पल पलें बहुत अच्छे उसको डिस्कसμεं करेंगे तो समय अगया अगे अ गया अगया तो प्रा कशले यह जल्ली बताये क्या आपको समय अगया या तक किलियर गया चली बहुत अच्छे, आयोप आप लोगों को अच्छे समझ में आ गयोगा तो मैं उम्मीद करता हूँ आशा करता हूँ और भी अच्छे से आगला सेसन आपको आएगा समझ में बस धैर बना के बैठे रहना परिशान मत होना सब कुछ होगा चलते हैं अगले मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ ओके बाई बाई परिशान मत होना मेरे भाई मेरे लालगवालगों